हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका mcq4allschool। आज हम करने वाले हैं electoral politics यानी चुनावी राजनीति के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। By which of the following political leader led a movement called Nyay Yudh, struggle of justice in Haryana 1987? निम्नलिखित में से किस राजनीतिक नेता ने 1987 में हरियाणा के न्याय युद्ध यानी न्याय के लिए संघर्ष नामक आंदोलन का नेतृत्व किया था? इसका आंसर है B, Chaudhary Devi Lal. Which of the following states has maximum Lok Sabha constituency? निम्नलिखित में से किस राज्य में अधिकतम लोकसभा क्षेत्र है? सभी को पता है ये यूपी, उत्तर प्रदेश, इसमें 80 सीटें हैं। Which of the following slogans was given during West Bengal Assembly election in 1977? निम्नलिखित में से कौन सा नारा 1977 में पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के दौरान दिया गया था? आंसर है C, land to the tiller, जोतने वाले को भूमि दी जाएगी, जो जोत करने वाले हैं, किसान करने वाले हैं, उनको भूमि दी जाएगी। Which of the following is included in model code of conduct for election campaign? चुनावी अभियानों के लिए आदर्श आचार संहिता में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? देखिए अभी आचार, आदर्श आचार संहिता लगने वाली है 2024 इलेक्शन के लिए, तो निम्नलिखित में से क्या शामिल है? ये, ये, ये तो शामिल नहीं है, सिर्फ ये शामिल है D, to make promises of providing public facility, जन सुविधाएँ मुहैया कराने के लिए वादे करना आचार संहिता के अंदर आता है। Which of the following statement is not correct about election? चुनाव के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। Candidate with known criminal collection often win election, ये सही नहीं है। ऐसा नहीं होता कि उसमें नॉन, देखिए उसके ऊपर आरोप लगे होते हैं, पार्टियाँ आरोप लगाती हैं, बट ऐसा नहीं है कि वो क्रिमिनल है तो भी वो इलेक्शन जीत जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। Who appoints the election commission? चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? इसका आंसर है सी, प्रेसिडेंट के द्वारा इनकी नियुक्ति होती है। चलिए अब आगे असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस, ये बहुत ही अद्भुत क्वेश्चंस होते हैं, बहुत ध्यान से करने होते हैं। Election led to a party politics because genuine people refrain from joining politics. ऐसे ही आपको यहाँ पढ़ना है, चुनाव दलगत राजनीति को जन्म देते हैं क्योंकि, रीजन को पढ़ने से पहले क्योंकि लगाएँ, सच्चे लोग राजनीति में शामिल होने से बचते हैं।
इसका आंसर है सी, क्योंकि ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है बट रीजन इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा, तो आंसर हो जाएगा B. Representative democracy is most feasible form of democracy in modern times. अधिकतम में आधुनिक समय में प्रतिनिधि लोकतंत्र लोकतंत्र का सबसे व्यवहार्य रूप है, क्योंकि people do not have time and knowledge about all matters. लोगों के पास सभी मामलों के बारे में समय और ज्ञान नहीं है। इसका आंसर ए बिल्कुल सही है, क्योंकि ये भी सही है, ये भी सही है और ये स्टेटमेंट इसको सपोर्ट भी कर रही है, इसलिए इसका आंसर ए सही होगा। Assertion, in the Indian electoral system reserved constituency were introduced. भारतीय चुनाव प्रणाली में आरक्षित निर्वाचित क्षेत्रों की शुरुआत की गई थी, क्योंकि in an open electoral competition weaker section of society do not get enough representation. खुली चुनावी प्रतियोगिता में समाज के कमजोर वर्गों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं मिल रहा था, इसलिए ऐसा किया गया था। तो आंसर इसका भी ए हो जाएगा। ये बहुत ही शानदार, ये स्टेटमेंट भी सही है, ये स्टेटमेंट भी सही है और ये इसको सपोर्ट भी कर रहे हैं ना, इसलिए ए ऑप्शन हो। Assertion A, the candidate standing for election have to provide detailed account of their assets, educational qualification etcetera. चुनाव में खड़े होने वाले उम्मीदवार को अपनी संपत्ति, शैक्षिक योग्यता आदि का विस्तृत विवरण देना होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की एक गाइडलाइंस थी जिसमें यह मैंडेटरी किया गया था कि जो भी कैंडिडेट चुनाव लड़ेगा वो अपनी पूरी इंफॉर्मेशन देगा। सुप्रीम कोर्ट ने उम्मीदवारों के लिए जानकारी प्रदान करने की अनिवार्यता रखी थी। तो ये स्टेटमेंट भी ए है, ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं और नीचे वाला जो कारण है वो अभिकथन को सपोर्ट भी कर रहा है। The election commission has wide ranging power during elections. चुनाव के दौरान चुनाव आयोग के पास व्यापक शक्तियां हैं। In India provisions have been made to even independent and fair elections. Bharat में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने के लिए प्रावधान किया गया है। तो ये दोनों स्टेटमेंट मुझे सही लग रही है और सबसे खास बात यह है कि ये इसको सपोर्ट भी कर रहा है, तो यहाँ पर भी फिफ्थ का भी ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत जल्दी से बहुत सारी चीज़ों को रिवाइज करा रही है। आप वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए, कमेंट करके बताइए कि आप और क्या चाहते हैं। ये हमारा mcq4all school channel MCQ के लिए बहुत जानकार है, बहुत लोग जानते हैं इसे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.